हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है दोस्तों। आज मैं वीडियो बनाऊंगा Balochistan पे। जी हाँ, Pakistan का एक बहुत बड़ा प्रांत है, one of the biggest provinces of the biggest province of Pakistan is Balochistan. Occupies almost 44% of its area, यानी कि तकरीबन आधा Pakistan जो है Balochistan है। लेकिन जनसंख्या जो है, population is just 4 to 5%, so they don't have a critical mass जो एक किसी भी क्रांति के लिए चाहिए, रेवोल्यूशन के लिए चाहिए, वो Balochistan में है नहीं। बट, uh, Balochistan के बारे में इंपॉर्टेंट uh, है क्योंकि पिछले कुछ दिनों में वहाँ बहुत, uh, जो है खून खराबा हुआ है। एंड, uh, पिछले 2-3 दिन के अंदर, एज न्यूज़, न्यूज़ रिपोर्ट्स अगर पढ़ें तो 70 से लेके 100 या 100 से ऊपर कुछ न्यूज़ रिपोर्ट्स कह रही है लोगों को मारा गया, बहुत खून खराबा हुआ है वहाँ। उसमें बलोच लिबरेशन आर्मी के फाइटर्स हैं, उसके अंदर Pakistan आर्मी के सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग हैं, आर्मी के और पैरामिलिट्री फोर्सेस के, और साथ ही उसमें 20 से 25 जो है पंजाबी मजदूर हैं, जिनको कि बस से उतार के उनके आइडेंटिटी कार्ड, उनकी शिनाख्त करके जो है उनको ये देख के कि ये पंजाब से आए हुए हैं और उनको जो है गोली से मारा गया है। तो थोड़ा सा Balochistan के बारे में बता दूं, why it matters, हमारे लिए क्यों मैटर करता है, Pakistan के लिए क्यों मैटर करता है, पूरे साउथ एशिया के लिए Balochistan why does it matter. तो सबसे पहले तो ये बता दूं कि जब इंडिपेंडेंस एक्ट हुआ था 1947, ये 3 जून को अंग्रेजों ने डिक्लेयर किया था, 3 जून 1947, independent of independence of India act. जब ये अनाउंस हुआ तो Balochistan ने अगले दिन अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया था। So Balochistan was always a princely state, शुरू से ही ये अलग रहे हैं और इनके पास उस टाइम भी 2 लेवल की पार्लियामेंट असेंबली रही है। सो Balochistan ने अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया, जैसे कई प्रिंसली स्टेट्स ने डिक्लेयर किया था 47 में, आपको पता है। और जब Pakistan 14 तारीख को और हम 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुए तो Balochistan एक इंडिपेंडेंट नेशन के तौर पे एग्जिस्ट करता था। मोहम्मद अली जिन्ना ने कोशिश की, Pakistan ने कोशिश की और काफ़ी पर्सनल इंटरवेंशन के बाद मार्च, यानी कि इनफैक्ट 27 मार्च 1948 को खान ऑफ कलात मान गए Pakistan से जुड़ने के लिए, दे एक्सेडेड टू Pakistan. लेकिन ये एक्सेशन कभी भी कंप्लीट नहीं हुआ क्योंकि जो असेंबली है, 2 टियर असेंबली थी, पार्लियामेंट थी Balochistan की, उसने कभी भी इसको जो है ये, ये पास नहीं हुआ बिल या ये रेजोल्यूशन पास नहीं हुआ। सो ये एक तरीके से इलीगल तरीके से Balochistan जो है Pakistan का हिस्सा बन गया 1948 27 मार्च के अंदर। ये उम्मीद रही कि शायद ये एक कौम पर, ये एक मज़हब पर Pakistan बना है, लैंड ऑफ द प्योर, कि शायद इसमें बहुत बलोच लोगों की भी जो हसरतें हैं, उनकी जो ख्वाहिशें पूरी होंगी, बट ऐसा हुआ नहीं। इमीडिएटली आफ्टर इंडिपेंडेंस जो है पहला, उसमें ये समझने की जरूरत है, जब Balochistan की बात करते हैं वहाँ many cycles of violence have taken place, एक के बाद एक। पहला जो साइकिल ऑफ वायलेंस हुआ जब बलोच लोगों ने Pakistan की फोर्सेस के साथ लड़ाई किया, वो था 58-59 में। उसको बड़ी ज़बरदस्ती के साथ उसको जो है क्रश किया गया। नेक्स्ट जो वायलेंस हम देखते हैं वो देखते हैं 62-63 में। तब भी बलोच लोगों ने अपने हक की मांग की, और क्यों हक की मांग करते हैं वो आगे मैं बताऊंगा कि क्यों Balochistan इंपॉर्टेंट और उन लोगों की क्या डिमांड्स है वहां पे। उसके बाद जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो का राज था 1973 और 77 के बीच में, तब भी बहुत हार्ड स्टेप्स लिए गए और बहुत फौज को डिप्लॉय किया गया वहाँ पे, और जो है बलोच insurgency को, बलोचों की जो फ्रीडम की जो एक उनकी आकांक्षा रही है, उनकी जो एक ज़रूरत रही है अपने हकूक़ की, अपने अपने राइट्स की, वो जो है जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने भी बहुत बुरी तरीके से उसको आर्मी की मदद से उसको क्रश किया गया। ये बता दूं कि Pakistan आर्मी इस दौरान, इस दौर में जो है पंजाबी मुस्लिम आर्मी रही है। टोटली ऑफिसर तो ऑलमोस्ट 80 टू 90 परसेंट जो है पंजाबी मुसलमान रहे हैं, और आर्मी का भी कैरेक्टर तकरीबन जो है वो जो है पंजाबियों से भरा रहा है। बाद में कोशिश की गई है, बलोच रेजिमेंट भी है, बलोचों को रिजर्वेशन भी दिया गया है फौज के अंदर, वो बट वो बात बहुत बाद में हुआ है। लेटेस्ट जो साइकिल ऑफ वायलेंस चल रहा है ये पिछले 20 साल से चल रहा है, और ये सारी की सारी then है जनाब मुशर्रफ परवेज़ मुशर्रफ की, जो आपको पता ही है वो कारगिल की बेवकूफ़ी कर चुके थे। उसके बाद उन्होंने नवाज शरीफ को देश से निकाला, चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बने, फिर प्रेसिडेंट बने। तो 2005 के अंदर जो है एक सुई गैस फील्ड है, वहाँ एक लेडी डॉक्टर का रेप किया, और रेप किसने किया? Pakistan आर्मी ऑफिसर ने रेप किया। और वो लेडी ऑफिसर जो है, लेडी डॉक्टर जो है वो बलोच थी, तो बलोच लोगों में बहुत रोष हुआ, उनके उनको उन्होंने ये फरियाद की, तो उसका नतीजा ये हुआ कि मुशर्रफ ने एक वेव ऑफ वायलेंस अनलीश की बलोच के ऊपर, और इसके अंदर 79 ईयर ओल्ड बुख्ती साहब जो है, जो इस पूरे के पूरे नॉट ओनली बुख्ती ट्राइब के, पूरे बलोच के एक बड़े लीडर, एक बुजुर्ग लीडर के तौर पे थे, उनको बहुत निर्मम तरीके से, एक ब्रूटल तरीके से जो है उनका असैसिनेशन किया गया, उनको मारा गया एक एनकाउंटर में। इसमें पूरे के पूरे के अंदर मुशर्रफ की डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट थी। और तब हालत ऐसी थी कि आर्मी के हेलीकॉप्टर के ऊपर भी फायर हुआ, और तब काफ़ी साल जो है ये, लेकिन बाद में insurgency को तोड़ा गया और लोग भी शामिल होते गए, तो थोड़ी सी लग रहा था शायद पीस आ गई है। और फिर चाइना का इन्वॉल्वमेंट हो गया। आपको पता है Gwadar जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट हब है, CPEC वहाँ से स्टार्ट होता है और चाइना की मैसिव इन्वेस्टमेंट है वहाँ पर, तो चाइना किसी भी हालत में नहीं चाहेगा कि इस एरिया के अंदर जो है वायलेंस हो, वहाँ पे जो है इस प्रकार से insurgency चले, टेररिज्म चले या Pakistan आर्मी ऐसे एक्शन करे कि लोग वहाँ पे नाराज़ रहें। लेकिन ये पिछले कुछ सालों से चल रहा है। चाइना भी अभी अपने हाथ धो चुका है वहाँ पे, क्योंकि काफ़ी दिन पहले चाइना के तीन इंजीनियर्स को जो है अगवा करके मारा गया था। चाइना की मैसिव इन्वेस्टमेंट है इस इलाके में। अब जो अपने बलोच लोग हैं उनकी क्या रिक्वायरमेंट है, उनमें क्या रिसेंटमेंट है, पहले ये बताऊंगा, फिर बताऊंगा कि इलाका इतना जरूरी क्यों है। देखो, सबसे पहले तो मिनरल रिच एरिया है और उनको उस मिनरल्स का उनको कभी फायदा हुआ ही नहीं है। वो अभी भी जो है फूंकनी मार के और अपने गोसे और उपले जला के वहां की लोग औरतें जो है खाना बना रही हैं, लेकिन सुई गैस से निकलने वाली गैस कराची, लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और हैदराबाद, इन जगहों पे बड़े सस्ते दामों पर बेची गई और वहां पर आप गैस ले गए जो कि बलोच गैस है, लेकिन उनके लोगों को गैस कभी मिली नहीं। उसके अलावा वहां पे बहुत स्लो रही है डेवलपमेंट, एजुकेशन ना के बराबर है और जो है ह्यूमन राइट वायलेशंस, वहां पे बड़ी जबरदस्त पॉलिसी है Pakistan आर्मी की और सिक्योरिटी फोर्सेस की, वो है पिक एंड डंप, उठाओ और डंप कर दो, लाश ही नहीं मिलेगी तो क्या केस होगा। ऐसे हजारों केसेस हैं पढ़े लिखे नौजवानों के, औरतों के और लोगों के, जिनको पूरा मकरान कोस्ट, मकरान कोस्ट मैं कह रहा हूं जो Gwadar से चलता है कराची तक, इस कोस्ट को मकरान कोस्ट कहते हैं। तो यहां जहां थोड़े बहुत बलोच पढ़े लिखे हैं उनको उठाया गया। वहां एग्जैक्टली जो 1971 में ईस्ट Pakistan में, जो आज बांग्लादेश है, जो Pakistan आर्मी ने सर्च लाइट में किया, तकरीबन ऐसा ऑपरेशन पिछले 20 साल से यहां पे चल रहा है, पिक एंड डंप। तो उसके ऊपर भी जो है बलोच लोग बहुत नाराज हैं कि क्यों ऐसा होता है। फिर बुगती साहब की किलिंग ने तो बिल्कुल ही पासा ही पलट दिया पूरा का पूरा। लोग इतना एक 80 साल के बुजुर्ग को जो एक ट्राइबल लीडर है उसको आपने जो है एक एनकाउंटर में मारा और जो है ये चलता आ रहा है। अब सिचुएशन वहां ऐसी है कि Balochistan के स्कूलों में Pakistan का जो नेशनल एंथम है वो नहीं गाया जा सकता है, उनका जो परचम है वो नहीं लहराया जा सकता है और ये जो मेन हाईवेज यहाँ से रेल लिंक वगैरह जो बड़े इंपॉर्टेंट है वो गुजर रहे हैं, उनके ऊपर भी जो है बीएलए का काफ़ी कंट्रोल है। जब बीएलए अनाउंस कर देता है कि हम यहाँ पर नाका लगाएंगे, फिर किसी की हिम्मत नहीं कि वहां पर पहुंचे। तो ये, ये अब जो है दोबारा से एक न्यू वेव वहां पर वायलेंस की चल रही है। अब मैं बताऊं कि गरीबी वहां है बहुत, गुर्बत जिसे कहते हैं, मैं वर्ड बहुत यूज करता हूं, अथक गरीबी जो साउथ एशिया के कई देशों में, वो Balochistan में भरमार है गरीबी की, गरीब हैं लोग वहां पे। और एक एंटी पंजाबी सेंटिमेंट है, क्योंकि पंजाब के लोग पुलिस में भी हैं, हर इदारे में हैं, हर जहां इंपॉर्टेंट जगह वहां पंजाब के लोग पढ़े लिखे हैं, वो वो रहे हैं वहां पे। बलोच लोगों को कभी मौका ही नहीं मिला, इनको तो ट्राइबल के तौर पे ट्रीट किया गया। एंड Pakistan आर्मी में भी इनकी रिप्रेजेंटेशन बहुत कम है।
अभी समझें कि ये Balochistan है क्या। ये एक छोटा मोटा इलाका नहीं है, ये तीन देशों में फैला हुआ है, बल, फैले हुए हैं बलोच लोग। सबसे मेजर पार्ट Pakistan में है और ये एक्सटेंड करता है क्वेटा से अगर आप आगे चले जाएं, सदर्न अफगानिस्तान भी बलोच लोगों का है और सिस्तान Balochistan जो कि ईरान का इलाका है वहां पर भी बलोच लोग रहते हैं। तो बलोच लोगों ने ये ब्लड बॉर्डर जिसको हम कहते हैं, खून की लकीरें जो अंग्रेजों ने खींची, तो एथनिकली बलोच लोग जो है तीन देशों के अंदर डिवाइड हो गए और तीनों जगह इनको मार पड़ती है, तीनों जगह इनकी जो गरीब है और इनको तीनों जगह जो है ये कहीं पर भी, तो एथनिसिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। और Pakistan के केस में तो मैं बार बार ये कवर करता रहा हूं कि एथनो नेशनलिज्म Pakistan के लिए सबसे बड़ा मुद्दा है, रिलीजन मुद्दा नहीं है। तो 44% लैंड मास है, सिर्फ 4 से 5% पॉपुलेशन, तो क्रिटिकल मास है नहीं। लेकिन कमाल की बात क्या है, कुदरत ने Balochistan को बहुत रिच मिनरल रिसोर्सेज दिए। आपको हैरानी होगी कि गोल्ड, सोने का सबसे बड़ा दुनिया में भंडार Balochistan में है, जिसमें कि चाइना की न, दुनिया का, ये हैरानी की बात है। उसके बाद चांदी, सिल्वर, प्लेटिनम, निकल और आपका जी कोयला, यूरेनियम एंड कॉपर, ये सारे के सारे ये मिनरल रिच एरिया है Pakistan का Balochistan. और गैस तो मैं बता ही चुका हूं, सुई गैस फील्ड और तमाम गैस फील्ड्स हैं वहां पर, और कोयला पूरा Pakistan वही कोयला इस्तेमाल करता है। और जो ये मकरान कोस्ट जिसकी मैं बात कर रहा हूं, Gwadar जो है तकरीबन साढ़े सात सौ किलोमीटर तकरीबन पड़ता है कराची से। कराची को आपको पता है, कराची बहुत बड़ा नेवल हब है, एक बहुत बड़ा कॉमर्शियल पोर्ट है, एक फाइनेंशियल कैपिटल कह लो Pakistan की कराची। उसको 71 में इंडियन नेवी ने बुरी तरीके से बम्बार्ड किया था। तो कराची की वनरेबिलिटी को देखते हुए Pakistan ने एक दो नेवल बेसेस बनाए हैं, जो कि ओरमारा है, Gwadar है, ये सारे के सारे मकरान कोस्ट पे अपने एसेट्स को फैलाने के लिए। दूसरा, ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज के पास है। ये समझने की कोशिश करो, आप नक्शा खोल के देखोगे Gwadar क्यों सेलेक्ट हुआ है, जहां से CPEC का। और अभी पीछे तो चाइना चाहता था कि 20 किलोमीटर का एक <clears throat> टाउनशिप जो बना रहे हैं Gwadar पे, उसको फेंस कर दिया जाए और उसमें सिर्फ चाइनीज लोग और सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग जाएं। तो एक शहर के अंदर शहर का को जो है फेंस करने की भी पीछे बात हुई, बट लोगों ने बहुत इसके ऊपर प्रोटेस्ट किया, तो उसको जो है शायद अभी रफा दफा कर दिया। तो इसको लेके काफी चाइना और Pakistan के बीच में भी टेंशन है, CPEC की प्रोग्रेस को लेके टेंशन है, बीएलए की जिस प्रकार बलोच लिबरेशन आर्मी की एक्टिविटीज उसको लेके टेंशन है, और Pakistan आर्मी और सिक्योरिटी फोर्सेस जिस प्रकार से वहां ऑपरेशन करते हैं ये वो वो आपको पता ही है। बलोच लोगों ने गवर्नमेंट इन एक्साइल भी बनाई हुई है, उन्होंने अपना झंडा भी बनाया हुआ है, और काफ़ी कंट्रीज हैं, काफ़ी कंट्रीज हैं यूरोप के अंदर, काफ़ी लोग हैं अमेरिका के अंदर और और जगह भी जो है जो समझते हैं कि हाँ जो बलोच लोगों का स्ट्रगल है ये बहुत जेन्युइन स्ट्रगल है, और उनकी जो है उनकी इकोनॉमिक प्रोग्रेस कहीं ना कहीं Pakistan बनने के बाद रुक गई है। ट्राइबल सोसाइटी है, बट फियर्सली इंडिपेंडेंट है और बड़ा गर्व करते हैं अपने अपनी कल्चर पे, अपनी भाषा पे, अपने खान पान पे। तो इस सब के अंदर जो है लेसन क्या है? लेसन ये है कि ये हम गलत मानते हैं कि रिलीजन लोगों को जोड़ता है। अगर ऐसी बात होती तो ईस्ट Pakistan कभी बांग्लादेश नहीं बनता, क्योंकि ये तो बने ही थे एक लैंड ऑफ the pure कि भाई इस साउथ एशिया के अंदर एक मुल्क बनाएंगे मुसलमानों के लिए। टू नेशन थ्योरी की जो एक फॉल्स सोच थी। और Pakistan तो अब सेवेंटी वन के बाद तो ऑलमोस्ट मोर देन 95 परसेंट लोग मुस्लिम हैं, लेकिन आप देख लो वहां पर एथनो नेशनलिज्म बहुत जबरदस्त है। मुहाजिर जो है सिंधी के साथ नहीं बनती है, सिंधी की पंजाबी के साथ नहीं बनती है, पंजाबी की बलोच के साथ नहीं बनती है, उसकी पठान के साथ नहीं बनती है। तो पूरे Pakistan में अगर आप देखो तो पूरा का पूरा उनकी जो विद इन पंजाब ऑल्सो, आपको हैरानी होगी सराइकी रीजन है जो जो गरीब पंजाब है, जहां के लोग बहुत दिनों से अपने आप के लिए एक इंडिपेंडेंट स्टेट की मांग कर रहे हैं। तो जो एक टू नेशन थ्योरी में रिलीजन के बेस पे एक स्टेट बना था, उसके आप जो है आप देख रहे हो कि उनकी क्या हालत है। तो ये मैं बार बार कहता हूं, एथनिसिटी, आप किस ट्राइब से हैं, आप क्या भाषा बोलते हैं, आप क्या खाना खाते हैं, और सबसे मीठी आवाज़ आपको आपकी भाषा लगती है। सो एथनो नेशनलिज्म जो है, जो कि सिंध के अंदर भी है, बट सिंध में भी वही इशू है, पॉपुलेशन कम है और चाहने के बावजूद भी सिंध जो है अपने आप को Pakistan आर्मी और उनकी जो पॉलिसी रही है, पंजाबी डोमिनेटेड पॉलिसी रही है, उससे निकल नहीं पाए। और यही हाल जो है बलोच का है। मुहाजिर जो भारत छोड़ के गए थे, पढ़े लिखे लोग थे, शुरू शुरू में सारी नौकरियां इनके पास थे, सोच रहे थे बड़ा यहाँ पे हमारे लिए बड़ा अच्छा है, वो भी आज जो है आपको पता ही एम क्यू एम एक ज़बरदस्त ऑर्गेनाइजेशन है, और मुहाजिर भी अब अपने आप को जो है एक तरीके से स्टेटलेस पाते हैं वहाँ पे। सो ये Pakistan की अंदरूनी प्रॉब्लम है और ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है जब इकोनॉमी आपकी अच्छी नहीं कर रही है, जब आपके देश की अर्थव्यवस्था जो है बुरी तरीके से चरमरा रखी है, जहां पर फौज को समझ नहीं आता है क्या करना है, और पॉलिटिकल तो आपको पता है prime minister, ex prime minister jail के अंदर बैठे हुए हैं, मिलीजुली सरकार चल रही है, सरकार जो है फौज डिसाइड करती है, और वहां एक वर्ड बहुत यूज होता है एस्टेब्लिशमेंट या डीप स्टेट। तो जो वो सबसे बड़ा एक ही है वहां पे है Pakistan आर्मी और उनके जनरल, जो उनके जनरल्स हैं और जो Pakistan आर्मी की जो जिस प्रकार से स्ट्रक्चर है वहां पर डेमोक्रेसी पनप नहीं पाई है। जब तक डेमोक्रेसी रूट्स नहीं लेगी तब तक जो है कोई सही ढंग से डेवलपमेंट हो नहीं सकती। शायद यही कारण है कि बहुत से इलाके Pakistan के जो है वो खैबर पख्तूनख्वा लगा लो, गिलगित बाल्टिस्तान लगा लो, Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर का इलाका लगा लो या Balochistan का इलाका लगा लो, जहां पर लोग अभी भी जो है बेसिक जो नेसेसिटीज़ हैं हेल्थ की, एजुकेशन की, अपने जो है सही तरीके से अपने वोट का इस्तेमाल कर। पिछली बार ये बात हुआ कि जो है mandate has been stolen. So I thought मैं आपको Balochistan के बारे में बताऊं, हमारे लिए बहुत ज़रूरी है इसको समझना, क्योंकि ये वायलेंस हमारे बहुत नज़दीक हो रहा है और इसमें ईरान जो कि हमारा एक मित्र देश है वो भी अफेक्टेड है और अफगानिस्तान भी अफेक्टेड है। So I thought I will just give you a snapshot of this important region in South Asia. Balochistan क्यों जरूरी है, why does it matter, और क्यों बलोच लोगों को आज तक उनका जो बेसिक हक है वो नहीं मिला है। So I hope you liked it. Please subscribe to this channel to see more educative videos and uh, to inspire your life, and because my second innings is for your first innings. Thank you. Jai Hind.